किसी जमाने में भारी भरतम सामान के लिए कि पैकिंग करने में जो मुश्किल होती थी उससे जम्बो बैक्स के प्रयोग में आने से निजास मिल चुकी है फ्लेक्सिबल इंटर्मीडियेट बल्प पंटेनर्स यानि FIBC के नाम से भी मशूर जम्बो बैक्स पैकेजिंग इंडस्ट्री के लिए एक बेहर जरूरी इनोवेशन और काफी कारगर उत्पात बनकर उपने हैं जम्बो बैक्स काफी मजबूत बैक्स होते हैं जिनको प्योग बड़ी मात्रा में सामगरी को एक जगर से दूसरी जगर ले जाने के लिए किया जाता है जब थोग खाद्य और फार्मसेटिकल वस्तूओं के परिवहन की बाताती है तो जम्बो बैक्स प्रमुक रूप से काम आते हैं जम्बो बैक्स की डिमांड में लगातार व्रिथी हो रही है जाहिर है जम्बो बैक्स मेनफाक्चरिंग का वेवसाय एक काफी फाइदिमंद वेवसाय है और इसी वजह से आज IID आपके ले लेकर आया है इस बहतरीन वेवसाय से जोड़ी सारी जानकारी राव मटीरियल इस वेवसाय को शुरू करने के लिए आपको राव मटीरियल के तोर पर पॉली पॉली यानी पीपी ग्रानुल्स लो दंस्टी पॉली थाली यानी ल्डीपी ग्रानुल्स और पीपी मुल्टि यान की जरूरत होगी मशीन संट एक्प्मेंट जम्बो बैक्स मनुफाक्चरिंग ये वेवसाय के लिए आपको एक्स्टूडर, टेप स्टेचिंग लाइन, टेव वाइंडर्स, सर्कुलर वीविंग मशीन, एक्स्टूजिन कोटिंग मशीन, फाब्रिक कटिंग मशीन, फ्लेक्सो प्रिंटिंग मशीन, बेल्ट वीविंग मशीन, बेल्ट कटिंग मशीन, स्टिचिंग मशीन, कोल्ड प जिसके बाद इस फिल्म को स्ट्रेशिंग और एनिलिंग प्रकरिया से होते हुए विशिष्ट माप के टेप का अकार दिया जाता है। पिर इन गॉबिन्स को सर्कुलर वीविंग मशीन पर लोड किया जाता है। जहां इन multiple tapes की weaving से जंबो wax के लिए PP फैबरिक तयार किया जाता है अगली प्रकरिया optional है जिसमें आवश्रक्ता अनुसार इन PP फैबरिक की property इंप्रूब करने के लिए इस पर PP और LDPE की coating की जाती है फिर polypropylene फैबरिक को cutting machine में डाला जाता है जहां इसे विशिष्ट माप के आकार में काटा जाता है इसके बाद इन cut fabric pieces पर customer requirement के नुसार desired logo और pond की printing की जाती है इस चरण के बाद back के handle piece और strap बनाया जाते हैं जिसके लिए PP multi filament yarn और PP tape को belt weaving machine में feed किया जाता है इसके बाद belt को desired length में cut कर लिया जाता है इस प्रक्रिया के बाद fabric और handle की अनुभवी कारिगरों द्वारा stitching की जाती है और jumbo backs को उनका desired profile दिया जाता है jumbo back को पूरी तरह तयार करने के बाद इसकी गुणवत्ता की जांच की जाती है जिसमें इसकी tensile strength, UV strength और GSM आदी की जांच की जाती है अब ये products पूरी तरह तयार हो जाता है और आखिर में इन्हें required quantity में bunch बना कर hydraulic whale press machine में प्रेस कर दिया जाता है और फिर market में supply करने के लिए ठेश दिया जाता है Manpower प्रारंबिक स्तर पर इस जिवताय के लिए आपको लगभग 15-20 workers की आवशकता होगी वीडियो में दिखाय जा रहे plant के हिसाब से इस पूरे process को complete करने के लिए और plant रन करने के लिए आपको 50-80 manpower की आवशकता होगी जिसमें 40-60 skilled और 10-20 unskilled workers की requirement होगी Power load connection इस ज्रेवसाय में प्रारंबिक स्तर पर आपको 50-60 kilowatt power load connection की ज़रूरत होगी वहीं वीडियो में दिखाय जा रहे plant के हिसाब से इन सभी machines, equipment और पूरे plant को रन करने के लिए 1600-800 kilowatt power load connection की आवशकता होगी एरिया प्रारंबिक स्तर पर 20-25 टन प्रती महा की उत्पादन शमतावाले जंबो बैक्स manufacturing के plant को रन करने के लिए आपको 10,000-15,000 square feet एरिया की आवशकता होगी 200-600 metric turn प्रती महा की production capacity पर वीडियो में दिखाय जा रहे large scale unit को शुरू करने के लिए आपको 40,000-45,000 square feet एरिया की आवशकता होगी जिसमें production area 30,000-35,000 square feet raw material storage area 45,000-45,000 square feet finished goods area 45,000-5,000 square feet और administrative area भी शामिल है उप्रोक्त सभी figures आपके project के size, प्रकार और आपके investment के नुसार बढ़ या खड़ सकती है investment and profitability अब बात करते हैं इस व्यफसाय से जुड़े investment और profitability के बारे में प्रारंभिक स्तर पर आप 15-20 लाक्त के साथ इस व्यफसाय को शुरू कर सकते हैं वहीं वीडियो में दिखाय जा रहे प्लांट के हिसाथ से Jumbo Bags manufacturing business शुरू करने के लिए आपको लगपत 20-25 करोण के investment की ज़रूरत पड़ेगी इस व्यफसाय से आप करीब 10-15 प्रतिशत profit कमा सकते हैं ध्यान दें कि ये सभी फिकर्स आपके business की production के पास्टी पर डिपेंट करती हैं Jumbo Bag industry एक काफी developing industry है और इसकी requirement लगातार रहने वाली है आगे भी त्युकि ये product हर industry में use हो रहा है और single use order product होने के कारण इसकी requirement तभी रुपने महीं वाली है तो मैं यह कहना चाहूँगा जो इस industry में आना चाहते है इसको आप long term बरस्तक के growth की तरह से नजरिये से देखे तो इसमें आपको सफलता मिलेगी Licenses इस website को शुरू करने के लिए जिन licenses की आवश्चकता पड़े ही वो है GST, Udyam, ISO Certification, Factory License और NOC from Fire Safety and Pollution Control Board साथ इस website को शुरू करने के लिए आप केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा चलाई जा रही अन्य सबसीडी और अनुदान योजनाओं का लाग उठा सकते हैं तो आज IID ने आपको Jumbo Bax Manufacturing Business से जुड़ी सारी जानकारी दी ताकि आप एक सफल उध्यमी बन सकें IID प्रसिध और योगिक विशिशक्यों, शीर्ष प्रसिक्षिकों, दशकों के और योगिक अनभव वाले प्रफेशनल्स द्वारा कोशल बढ़ाने में कई महतुकांशी और मौजूदा उध्यमियों की सहायता करता है अगर आप किसी भी विशिशाय को लेकर कोई जानकारी चाहते हैं और अपने बिजनस को सफलता की उचाईउं तक ले जाना चाहते हैं तो जुड़िए IID से IID की मेंबर्शिप रेजिस्ट्रिशन की सहायता से हमारे वैल्यूइबल मेंबर बनिए और पाईए इंडस्टियर दॉक्यमेंट्रीज, डीटेल्द प्रोजेक्ट रपोर्ट्स, एक्सपर्ट एपिसोड्स और धेर सारी भुमूले से वाएं साथ ही डाउनलोड कीजिए हमारी आप Entrepreneur India Life को आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर्श पर कॉल करके भी हमसे संपर्ग कर सकते हैं ज्यादा जांकारी के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.iid.org.in झाल झाल झाल